नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे आ गए हैं। भाजपा की अगुवाई वाले एनडीए को बहुमत मिल गया है। संभवतः एक बार फिर मोदी सरकार के आसार नजर आ रहे हैं। चुनाव आयोग ने देश की सभी 543 लोकसभा सीटों के परिणाम घोषित कर दिए हैं, जिसमें भाजपा ने सर्वाधिक 240 सीटें हासिल की है, जबकि कांग्रेस ने निन्यानवे सीटें जीती हैं। मगर इसके लिए नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू की भूमिका अहम होगी। चुनावी नतीजों के बाद भी ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि अभी खेला बाकी है। आज एनडीए और इंडिया अलायंस की अहम बैठक है। इन बैठकों में ही अगली सरकार का खाका तैयार होगा। हालांकि आज स्पष्ट हो जाएगा कि मोदी सरकार का दावा कितना मजबूत है और इंडिया अलायंस गेम में कितना बचा है। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद अब सरकार बनाने की कवायद तेज हो गई है। एनडीए ने सरकार बनाने का दावा किया है, मगर इंडिया अलायंस भी संभावनाओं से इनकार नहीं कर रहा है। यही वजह है कि दोनों की आज Delhi में बैठक है। एनडीए की बैठक में शामिल होने के लिए नीतीश तो इंडिया गठबंधन की बैठक के लिए तेजस्वी आज बिहार से Delhi आ रहे हैं। हैरानी की बात यह है कि जिस फ्लाइट से नीतीश कुमार Delhi आ रहे हैं, उसी फ्लाइट से tejashwi yadav भी Delhi आएंगे। बताया जा रहा है कि tejashwi yadav भी विस्तारा की फ्लाइट यूके 718 से 12:30 बजे Delhi पहुंचेंगे। लोकसभा चुनाव 2024 के खटाखट नतीजे तो आ गए, अब फटाफट सरकार बन पाएगी या नहीं, इस पर सस्पेंस अभी भी बरकरार है। इसकी वजह है भाजपा का अपने दम पर बहुमत से दूर रहना और इंडिया गठबंधन का 200 से अधिक सीटें जीतना। क्या पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा सरकार बना लेगी या इंडिया गठबंधन कुछ बड़ा खेला करेगा, इसे लेकर जारी सस्पेंस पर आज का दिन अहम है। कुल मिलाकर कहें तो रिजल्ट तो आ गए, मगर सरकार गठन को लेकर पिक्चर अभी बाकी है। नई सरकार को लेकर अब सबकी निगाहें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू पर टिक गई है। अभी तक तो ये दोनों एनडीए के अलायंस पार्टनर हैं, मगर आगे भी रहेंगे इसकी गारंटी कोई नहीं ले सकता है। सियासत में कब किस ओर पाला बदल ले, ये कल्पनाओं से परे है। यही वजह है कि आज एनडीए और इंडिया अलायंस ने अपनी अलग-अलग बैठक बुलाई है। दोनों ओर के नेता और सांसद Delhi में रहेंगे और ताबड़तोड़ बैठकों से फ्यूचर प्लान तय हो जाएगा। इसलिए आज का दिन राजनीतिक लिहाज से काफी अहम रहने वाला है। वहीं चुनावी नतीजों की बात करें तो एनडीए को तो बहुमत मिल गया है, मगर भाजपा अपने दम पर बहुमत से दूर है। ऐसे में अब नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू ही किंग मेकर की भूमिका में रहेंगे। लोकसभा चुनाव रिजल्ट के मुताबिक एनडीए को दो सौ बिरानवे सीटों पर संतोष करना पड़ा है, जबकि इंडिया अलायंस को 234 सीटें मिली हैं। इनमें से केवल भाजपा को 240 और कांग्रेस को 99 सीटें मिली हैं। यहां बताना जरूरी है कि भाजपा ने इस चुनाव में 400 पार का नारा दिया था। लोकसभा चुनाव में इस बार भारतीय जनता पार्टी को बहुमत नहीं मिला। भारत भाजपा उम्मीदवारों ने देश में 240 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल कर ली। भाजपा बहुमत के दो सौ बहत्तर के आंकड़े तक नहीं पहुंच पाई। ऐसे में सरकार के गठन के लिए उसे एनडीए के अपने सहयोगियों के समर्थन की जरूरत होगी। भाजपा के प्रमुख सहयोगियों में एन चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जदयू है। दोनों दलों ने आंध्र प्रदेश और बिहार में क्रमशः 16 और 12 सीटों पर या तो जीत हासिल की है। इसके अलावा अन्य गठबंधन सहयोगियों के समर्थन से एनडीए ने बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है। अब सवाल यह है कि क्या नीतीश कुमार पलटी मारेंगे या नहीं। बात कर लें चंद्रबाबू नायडू की, तो टीडीपी सूत्रों की माने तो चंद्रबाबू नायडू एनडीए में ऐसे ही नहीं बने रहेंगे। वो लोकसभा स्पीकर और केंद्र सरकार में कम से कम पांच महत्वपूर्ण मंत्री पद की मांग कर सकते हैं। चंद्रबाबू नायडू प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 9 जून को मुख्यमंत्री पद की शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लेने के लिए न्योता भी देंगे। टीडीपी सूत्रों का दावा है कि डिप्टी पीएम के पद की कोई डिमांड नहीं है, लेकिन आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा या उसके बदले बड़ी आर्थिक केंद्रीय मदद का पैकेज हासिल करना चंद्रबाबू नायडू की प्राथमिकता है। इतना ही नहीं, आज की बैठक में एनडीए का समन्वयक बनाने पर भी विचार हो सकता है। Delhi में एनडीए की आज शाम को होने वाली बैठक में चंद्रबाबू नायडू अकेले शामिल नहीं होंगे। चंद्रबाबू नायडू के साथ टीडीपी के कुछ वरिष्ठ सांसद भी होंगे। चंद्रबाबू नायडू आज सिर्फ एनडीए की बैठक में शामिल होने के लिए ही Delhi आ रहे हैं। इसके बाद वो आज ही वापस आंध्र प्रदेश लौट जाएंगे। चंद्रबाबू नायडू की तरफ से आज की बैठक सिर्फ एनडीए घटक दलों से मुलाकात करने के लिए है। इससे पहले आज सुबह आंध्र प्रदेश विजयवाड़ा में वो अपने घर पर एक महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद अब राष्ट्रपति भवन में भी आज यानी 5 जून से नई सरकार के शपथ ग्रहण की तैयारी शुरू हो गई है। इसकी तैयारी के लिए राष्ट्रपति भवन 5 से 9 जून तक आम लोगों के लिए बंद रहेगा। माना जा रहा है कि राष्ट्रपति भवन में 9 जून को नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह हो सकता है। भाजपा ने फिर एक बार मोदी सरकार का दावा किया है। वहीं इंडिया गठबंधन भी सरकार बनाने के लिए एड़ी चोटी का जोड़ लगा रही है। लोकसभा चुनाव रिजल्ट के मुताबिक एनडीए को दो सौ बिरानवे सीटों पर संतोष करना पड़ा, जबकि इंडिया अलायंस को 234 सीटें मिली। इनमें से केवल भाजपा को 240 और कांग्रेस को 99 सीटें मिली है। चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी 16 और नीतीश की जदयू ने 12 सीटें अपने नाम की। वहीं इंडिया अलायंस के पार्टनर अखिलेश की सपा ने सैंतीस, ममता की टीएमसी 29 और राजद ने 4 सीटों पर अपना परचम लहराया है। भाजपा 240 सीट जीतकर फिर से सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। हालांकि ये आंकड़ा 543 सदस्यीय लोकसभा में उसके पिछली बार की संख्या यानी 303 सीट से काफी कम है। अब चूंकि उसे अपने दम पर बहुमत नहीं मिला है, ऐसे में केंद्र में गठबंधन की राजनीति की वापसी का संकेत है। उत्तर प्रदेश में भाजपा 33 सीट पर जीत गई है, जबकि 2019 में उसकी सीट संख्या बासठ थी। इस बार सपा की सीट संख्या में इजाफा हुआ है। राज्य में लोकसभा की कुल 80 सीट में सपा सैंतीस पर जीत गई है। इस बार एनडीए की सरकार भी बनती है तो सहयोगी दलों का कद बड़ा रहेगा।
तो फिलहाल जो है नीतीश कुमार जो है वो सेम फ्लाइट से tejashwi yadav के साथ जो है Delhi जा रहे हैं। नीतीश एनडीए के गठबंधन की मीटिंग में शामिल होंगे और उधर tejashwi yadav इंडिया गठबंधन की मीटिंग में शामिल होने के लिए Delhi जा रहे हैं। अब आगे देखना है क्या रुख होता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही है। आपका क्या कहना है इस वीडियो पर, ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। धन्यवाद।